गूड मॉर्निंग इब्रिवन कैसे हैं आप लोग उमीद करता हूँ अच्छे होंगे आप देखना सुरू कर चुके हैं केमेश्ट्री प्लानेट और मैं हूँ डॉक्टर सत्यम मिश्रा आज हम लोग पढ़ने वाले हैं सबसे इंपोर्टेंट सेक्षन और्गनिक केमेश्ट के अंदर आता है ठीक है तो हम लोग आज पढ़ेंगे क्लाश्फीकेश्टन और नुमनक्लिचर ठीक है क्लाश्फीकेश्टन ऑफ और और औरकोंड क्लासिफाई करते हैं और अदेखने को मिलते हैं ठीक है आप प्रपड़ी हो सकता है, फिजिकल प्रपड़ी, केमिकल प्रपड़ी सब में आपको चेंज देखने को मिलेगा तो यह आज हम लोग पढ़ेंगे क्लास्पिकेशन अप और्गनिक कंपाउंड, पहले पढ़ेंगे क्लास्पिकेशन फिराएंगे नुमकलिचर पे तो औरगनिक कंपाउंड फ्रेसं करने का दो तरीका है, हो सकता है कंपाउंड हमारा ओपेंचैन कंपाउंड हो या फिर ग्लोजचन कंपाउंड इस ओपेंचैन कंपाउंड को पन एलिफैटिक कंपाउंड भी बोल सकते हैं और इसको एक्रालिक ıyorsun बिखना है, वैसे कंपाउं तो क्या हो गया एक straight chain दुसरा branch मुझे estas a Congression निकला है इस इन निकला है इस निगम इ उसके अलावा आपकों मुंझे ust two chain और एक ओर सकते हैं एक और क्टेकरी में Colorado कर सकते हैं that is a saturated and unsaturated saturated बोले तो single bond वाले compound और unsaturated बोले तो multiple bond वाले compound ठीक है या clochen में इसको अपन एलिशाइक्लिक और cyclic और ring भी बोलते हैं या दुड़ाइब को हो सकता है homocyclic और carbocyclic compound ना कारवन ही cycle का पार्ट है कि बोले अज़रा है हेट्रोशाइक्लिक compound जिसको अपन हेट्रोइटम्स प्रेजेंट होंगे इसमें इसमें नाइट्रोजन ऑक्षिजन सल्फर फर्स्पोरस एक सेक्टर दिजार्दर पार्ट ऑफ रिंग अगर मैं बात करूं होमocyclic compound का तो आग कंटेन रिंग्स ऑफ कार्बन ओल्ली कि वह नहीं है अब देखो इसके अंदर दो चीज़ देखने को मिलता है इलिशाइक्लिक compound और एर्मेटिक compound इलिशाइक्लिक मतलब नॉर्मल सा रिंग है उसके अंदर कोई multiple bond आपको conjugation में नहीं होगा ठीक है जैसरे कि cyclopropane, cyclobutane, cyclohexane इन सब में अभी single bond है multiple bond भी अगर आएगा तो आपको वह conjugation में नहीं होगा, conjugation क्या है इसके लिए आप चैनल पर जाके एक conjugation पर हमने वीडियो बनाया है उसको देख सकते हो, ठीक है अब पढ़ेंगे बाद में उसको पढ़ेंगे पहले आ रहे हैं systematic तरीका से, दुसरा है आपका aromatic compound, aromatic में दो चीज़े हैं benzoid compound और non-benzoid compound, benzoid compound का मतलब है जो benzene और उसके derivatives हैं, जैसे कि आप देखो पहला benzene है, दूसरा benzene में CH3 लग गया तो toline है, एक benzene में एक और benzene लग गया, तो naphthalene है, दीजार देख जाम पलब benzoid compound, it means यह लोग benzene के derivative हैं, दूसरा है हमारा non-benzoid compound, जैसे कि aguline यहाँ पे six membrane से आप देख सकते हो, एक और five membrane attached है, या फिर यहाँ देखो, प्रोपेलीन ठीक है यहाँ पे, अब seven membrane है, उपर भी सा seven membrane है, वहाँ सा double bonded oxygen है, तो दीजार देख एक जामपल ऑफ non-benzoid aromatic compound, यह सब भी aromatic हैं, किसी को अगर समझ में दिक्कत हो रहा हो, यह aromatic क्या होता है, तो मैंने अलग सी वीडियो बनाया है, दो वीडियो बनाया है, छोड़े-छोड़े, aromatic compounds के उपर, बहुत पुराना वीडियो है, जाकर उसको आप देख सकते हो, ठीक है, वहाँ से आपको पुड़ा detail मिलेगा, पढ़ाऊंगा फिर से उसको एक बार और, अब देखिए, heterocyclic compound के अंदर, heterocyclic compound contain hetero atoms in the ring मैं पहले बोला था, ऐसे जाने को 5-member ring है, बीच में nitrogen है, नाम है pyridine, यहाँ, sorry, 6-member ring है, यहाँ 5-member ring है, और एक sulfur attached ने बीच में, नाम है thiofin, ठीक है, thiofin, thiofin बोलते हैं इसको, thio मतलब sulfur होता है, यहाँ 5-member ring है, और बीच में oxygen है, अब यहाँ देखो, इसी furon के सारे multiple bond, जो double bond, तो हटा दिया हमने, तो यहाँ पन गया tetrahydroferon, THF, tetrahydroferon, यह THF, one of the most used solvent होता है, organic chemistry का, तियो हमारा, आप देखो, यहाँ पे, organic compound का हमने classification थोड़ा सा देखा, इनी सब को आपन आगे चलके पढ़ते हैं, ठीक है, अब देखो, इस टेक टर्म और है, आपने शना ह होगा, ठीक है, that is homologous series, तो दा जाता है, organic compounds containing one particular characteristic group और functional group, constituents of homologous series, that is alkane, alken, halos, alkenols, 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 ठीक है, यह अलकोनिक एसीड, यह सब के लिए आपने वही पढ़ा होगा, class 11, तो हम लोग पढ़ते हैं, तो वहाँ पे, हमें एक और चीज देखने को मिलता है, homologous series में, मैं जानते हैं, alken के लिए है, alken के लिए है, alken के लिए है, alken के लिए है, उन सब के बीच में, हम formula लगाते हैं, CNH2N plus 2, CNH2N, CNH2N minus 2, ऐसा formula होता है, एक homologous series में, आपको थोड़े थोड़े difference होगे, और व nomenclature पार्ट पे, ठीक है, और nomenclature पे आने के लिए, मैं आपके साथ एक table discuss करने वाला हूं, that is a common name का table है, और इसको trivial name भी बोलते हैं, यह आपको जब UPAC nomenclature नहीं था, मतलब इंटरनेशनल union of pure and applied chemistry, जब तक naming नहीं कर रहा था, उससे पहले आपको यह common name का trend था, और common name चल रहा था, ठीक है, लेकिन आज के डाइम पे UPAC का जमाना है, तो UPAC चल रहा है, ठीक है, अब क्या होता है कि कुछ कुछ केस में, जो हमारा UPAC name है, बहुत ही tedious है, इसलिए अपन आपको common name को prefer करते हैं, इसे आपन जानते हैं, सुक्रोज के example, लेक्टिक एसिड ले लो, यह लो common name से बहुत ही famous है, ठीक है, लेकिन का UPAC name प्रहादा tedious है, tough है, ठीक है, तो कुछ table में हम देखेंगे, कि हमारे पास कुछ common name है, इसके कौन-कौन से source हैं, और इसके क्या structure से, source से बहुत बार कुछ चुनिया से पुछा गया है, selective हमने लिया है, यहां देखो, पहला formic acid, sources formica, मतलब rate and, बताना चिट्टी वाले लाल रंग की वही, H-C-O-H, सबको formula का मालूप ही है, दूसरा acetic acid, source is acetum, acetum को बने विनेगार बोलते हैं, next है propionic acid, source है propion, ठीक है, fat जिसको बोलते है, ब्योटारिक acid, source है butyrum, नामे इसका butter जिसको बोलते है, next है valeric acid, source है valerian, ठीक है, ठीक है, आपको carbonic acid, ठीक है, या गोट से मिलता है, फिर urea, urine से मिलता है, malic acid, malum, apple से मिलता है, अचा, malic acid के लामा, malanic acid, maloic acid, सबका source, malum ही होता है, ठीक है, methyl alcohol, इसको अपन, मेटू अब मतलब क्या बोलेंगे, मेटू आइन, ऊड़ अड़ बोलते हैं, इसको ऊड़ अड करता हूँ, देखो, देखो, देखिए, अपना है, इसमें भी हमने क्या देखा था, अभी एक, फार्मिक शिट देखे थे, acetic acid, प्रपायोनिक एसिड, ब्लूटारिक एसिड, वैलरिक एसिड, अब देखो और है, ऑग जलिक एसिड, जोता है, ऑग जलिस प्लांट से मिलता मेला ही, मेला ही, मेला मतलब एपल, फिमर्क एसिड, फिमेट्रिक, बलोट मस्रूम, जो बोलते हैं, मस्रूम, चट्थू, उडिया आँ, यह है, उसके लामाँ देखो यहाँ पर, लैक्टिक एसिड, सोर्स, सइट्रम उड्स, प्रूट, मार्स गैस, मतलब देखे न, मिथन इनको मार्शी प्लेस से मिलता है वोड़ स्प्रीट आपको ग्रेन अलकोहल अपने इसे नौल बोलते हैं रविंग अलकोहल उरिया गुलकोज का सोर्स गुलका मतलब स्वीट फ्रॉट फ्रॉट्स यह सब कुछ कॉमन नेम्स वाले थे ठीक है तो अब अपना आते हैं यूपक निवक न्मेंग निवनकर पर ठीक है तो यूपक निवनकर फंपाउंट इसे शिस्तमेतिक मेथड ओव नीमिंग अर्गनिककमपाउंट तीप्यो के अव का निवनकर निवनकांटिट पर अप्रॉट्टी यूपिक नॅन इस यूपक बनेशी बाचे तो बिस्टक नुमने of substituted nomenclature of the compound भाई यहाँ पे upic nomenclature में तीन बात पे ध्यान देते हैं अपन prefix word root and suffix देखो word root से पहले लगने वाले को prefix बोलते हैं बात में लगने वाले को suffix बोलते हैं prefix दो डाइप का होता है primary prefix and secondary prefix अब मैं बताता हूँ उतना पहले सुनो फिर जो लिखा हुआ है उसपे बढ़ना है primary prefix gives information about presence of ring presence of ring अगर ring present है cycle present है तो cyclo sentence लएगा जैसे आपके structure में यहाँ देखो एक five-membered ring बना है that is a cyclopentane यहाँ है क्या pentane है but ring है इसलिए क्या लगनेगी cyclo मतलब primary prefix का इतना यूज है कि यह आपको ring से without ring में difference create करेगा distinguish from acyclic compound example cyclo paint फिर hen primary word primary prefix root suffix यह सब्सक्राइज को इसको छोड़ा चलो मैं क्या बोला primary prefix कब लएगा आपको जब cycle होगा अब देखो second prefix का मतलब बता है side chain और substitution जब आपके पास compound में कोई side chain है या substitution है उस time पे आपको second prefix यूज करना है ठीक है secondary prefix added before word root ठीक है अब देखो जैसे की कार्बॉक्सलिक compound में लगता है दूसरा treated as substituents and not functional group ध्यान दे इस बात को या कभी भी functional group नहीं हो शकता ठीक है added in alphabetical order हाँ alphabetical order में यूज होगा जब फ्लोरो है अदो F है और NO है तो फ्लोरो आएगा फिर नाइट्रोस हो आएगा मैं आपको एक example बताता हूं यहां से जैसे आप पढ़ते हो हैलो अलकेन हैलो अलकेन अगर आप बुक खोलोगे ने तो बहुत सारे इंडियन ओथर्स ने इ मैं बात कर रहा हूं 1993 के रूल के according अभी हम दो जो पढ़ रहे हैं 1993 1993 का यूपैक रूल है उसकी बाते मैं कर रहा हूं उसके बात से कोई रूल नहीं आया है सबसे पहले 1957 में आया फिर 67 में आया फिर 73 में आया फिर 93 में आया उसके बात से कोई यूपैक का फ्रेस रूल नही आया है, बीच-बीच में कुछ amendment आया है, सुधार आया है उसके basis पे कही-कही change देखने को मिला है हमारे यहाँ भी एक change है वो principal group के priority में change है, बाकि और कही change नहीं है तो देखिए, prefix में क्या होंगे दो type के, primary and secondary, primary में आपको cycle, जब compound में cycle structure होगा तो cycle sentence उच करेंगे और उसको primary बोलेंगे primary prefix बोलेंगे secondary prefix हमेशा, कहाँ आपको side chain के लिए उच किया जाएगा यह functional group के लिए नहीं है यह alphabet कर order में उच होगा अब आते हैं आपको word root, वो word root मितलब यह basic unit है, नहीं उनकले चकाँ, आपसे छोटा unit है और यह number of carbon को denote करता है word root gives information about present of number of carbon यह एक है, तो मेथ दो है, तो एथ, तीन है, तो प्रोब, चार है, तो ब्यूट, फाइफ है, तो पेंट लगता है ऐसे ही करके, six है तो एक, seven है है, eight है, तो oct, nine है, तो nine, 10 है, तो डेक, 11 है, तो undेक ऐसे करके second suffix, suffix दो डाइब होते है आपको primary suffix and secondary suffix, यहाँ पर जब primary suffix है न, primary suffix का एक ही काम है कि यह carbon, carbon के बीच में nature of bond को explain करे, primary suffix gives information about nature of bond between carbon, carbon atom, ठीक है, अब यहाँ पे देखो, जैसे कि हमारे पास saturated का है, carbon, carbon में single bond क्या है, single bond है तो A n यूज करते हैं, क्या यूज करते हैं भाई, A n दिख रहा है नहीं, अगर unsaturated में double bond है, one double bond है तो A n यूज करेंगे अगर दो double bond है, तो die A n यूज करेंगे, तो ध्यान देए double bond के लिए in, ri, single bond के लिए n होता है वैसे ही triple bond के लिए आइन होता है क्या होता है triple bond के लिए आइन y ne n in iron है ना single bond के लिए in double bond के लिए in triple bond के लिए iron clear primary suffix gives information about nature of bond between carbon carbon atom single wash saturated है इन उपर्बन करेंगे चोटी है alkane alkene अलक आइन, तो single, double, triple, respective होगा, उसके बाद है secondary suffix, यह सबसे काम का चीज है जो हमें ध्यान देना है, क्योंकि secondary suffix, secondary prefix के साथ confusion create करता है, और यह इसलिए confusion होता है, कि बहुत सारे books ने खुद गलत लिख दिया है, और इस होड में NCIT भी पीशे नहीं है, ठीक है, थोड़ा सा secondary suffix अलग है भाई, secondary suffix totally different है, जो लोग secondary suffix में आएंगे न, वह कभी भी secondary prefix में नहीं आ सकते, ठीक है, क्या बोला मैं, secondary suffix में आ रहा है, तो उसी टाइम पर secondary prefix में नहीं आएगा, हाँ, जब हमारे पास बहुत सारे functional group एक compound में होते हैं, तो अपन एक को secondary suffix मानते हैं, अब ब परिफिक्स मानते हैं, वह priority chain के according होता है, उसके उपर भी आने वाला हूं, पहले suffix को समझो, तो secondary suffix gives information about presence of functional group, presence of functional group, it added to primary suffix, ठीक है, indicate the nature of functional group that is alcohol किसे, OHH alcohol, ठीक है, वैसे ही अगर आपको CHO है तो अलडिहाइड है, ऐसे ही हमान करते हैं, इसके naming करते हैं, अब इसमें एक आची और सोचने वाली बात है, हमने अभी के वर इस टेबल को देखा, prefix, suffix and word root, एक बड़ और रिकॉल करतों में, prefix do type के primary and secondary, primary के वल, cyclo compound के लिए उज़ोगा, secondary, side chain के लिए उज़ोगा, वैसे ही आपको word root में number of carbonate होगे, suffix में आपको do type के primary suffix, nature of bond बताएगा, carbon के बीच में, secondary suffix आपको बताएगे, functional group के बीच में, थोड़ा सा मैं चलता हूँ आपको लेकिए, अपने हैंडिटे नोट्स के पास, थोड़ा उसको ध्यान से देखो, मैं इसी की बात कर रहा था, देखो, यहाँ पे word root, parent chain बोलते हैं, suffix, थोड़े primary suffix, secondary suffix, प्रिफिक्स थोड़ा इभी है, primary prefix, secondary prefix देखे हैं आपन, word root, continuous carbon chain है, एक से लेकर 20 तक है, यहाँ पे, cost, tricon, tetracon, pentacon, सब यहीं सब, अब यहाँ पे थोड़ा सा, चेनल दा, suffix, अहाँ, एक, इसको कैसे घुमाऊं मैं, ऐसे करका देखते ह हाँ, आप यह अपने काम का है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, suffix, यहाँ पे दिखा, अलग-अलग है, इसको थोड़ा सा ऐसे tilt कर देते हैं, देखिए, यहीं सब है, यहाँ पे, prefix भी है, इसको ऐसे करे, टेड़ा हो जा रहा है, कोई बात नहीं, यहीं मुझे दिखा काना था आपको, बहुत सारे इसमें इन्फोर्मेशन है, यहाँ से, चलिए आगे बढ़ते हैं, कुछ कोस्टन लेते हैं, फिर इसको और भी explain करेंगे, हाँ, जो हमारा काम था, जिसको बात कर रहे थे, seniority table, ठीक है, जिसको अपना priority table भी बोलते हैं, अब देखिए, जो हमा युपक सिस्टम of nomenclature of organic compound, when folie functional group is present in aliphatic compound, then one of the functional group is selected as principal functional group, that is two degree suffix, and remaining functional groups are treated as secondary prefix, okay, this is determined by seniority table, और यहा हमारा seniority table है, इस table में सबसे पहले आता है carboxylic acid, कुछ टाइम पहले तक 2011 से पहले तक इसमें कुछ changes थे, और उपर आता था सलफोनिक acid, अभी क्या आता है, पहले carboxylic acid, देखो यहाँ, एरो मारा हो न, उपर नीचे का, इसका structure COOH होता है, और इसका 2D suffix होता है, OECC, और 2D suffix होता था carboxy, आज कल इसकी ज़रूरत नहीं पढ़ती है, कारboxyl की ज़रूरता है, सलफोनिक acid, पबला है, SO3H, सेकेंड़ी suffix है, सलफोनिक acid, और सेकेंड़ी prefix है, सलफो, अब इसके बाद आता है, हमारा इस्टर, इसको पर बोलते हैं, इस्टर, आया, इस्टर, COOR, इसका, देखो, सफिक्स है, अलकाईल, OEC, ठीके, प्रिक्स है, अ इसका suffix होता है, OEC, प्रिक्स है, हैलो, या कार्बोनिल, या फॉर्माईल, अलग-अलग, यह पुराने तरीके है, फॉर्माईल और कार्बोनिल, इसको अलग कर दो, आप हैलो याद रखो, इसे के 12th क्लास में चेप्टर भी है हमारा, हैलो अलकाईल, हैलो, अब देखो, य से पहले आया है, लोग, तो यह प्रिफिक्स है, फिर है, एसिड, एमाईड, C-O-N-H-2, इसका suffix माईड ही होता है, और इसका प्रिफिक्स कार्बोनिल है, कार्बोनिल ध्यान दो, कार्बोनिल ध्यान दे, अभी यहाँ प्रिफिक्स आया है, एक आदमी के लिए suffix भी है, फिर आता है हमारा इसके बाद साइनाइड क्या आता है साइनाइड जो साइनाइड पहले आता है साइनाइड स्कोलते हैं शीयन और सफिक्स है नाइट्राइल और इसका प्रिफिक्स है साइम साइनाइड के बादा है आइसोसाइनाइड एनसी और इसका सफिक्स होता है कार्ब इनके बाद वारी आती है एल्डी हाइट का इसको बना सीय चो बोलते हैं अल सफिक्स है और फॉर्माइल या फिर एल्डो ठीक है एल्डी हाइड का प्रिफिक्स होता है यहां 2012 से पहले जो एमेंडमेंट था न तो एल्डी हाइड उपर आता था साइन आइट नीचे आते थे ठीक है मेरे हैंड नोट से पहले का है इसलिए मैंने इसी में एल्डो मारके उपर नीचे कर दिया है ठीक है चलिए इसके बाद आते हैं आपको और भी है यहां पे ध्यान दे किटोन है न किटोन सी डबल बार्ण ओ तूडी सभीक से ओन लिखते हैं वन पढ़ते हैं ओन ग् तो दोते हैं अपन ओ एच सफिक से ओल और प्रिफिक से हाइड रॉक्सी फिर थाय अलकोहल सफिक से एसेच आपको सफिक से थायोल और टूडी प्रिफिक से मरक अप्टो इसी थायोल को अपन एल्पीजी गैस घर पे यूज करते और उसके अंदर डालते हैं मरक एपस।इ इसमेल जो होता है घर में जो gas cylinder यूज करते हैं उसके अंदर मर कैप्टेन होता है ठेक है फिर है amine amine NH2 suffix amine prefix amino अब देखो mainly functional group आके यहां फिन्स हो गया इसके आगे कोई functional group नहीं होते है लगवा 12 है इसके अलमा कुछ ऐसे भी है जो हमारे पास functional group नहीं यह बट हमारे syllabus में है उसको इसको इसका देखते हैं यह इस्टर यह सरी इथर है न और और प्रिफिक्स होता है इसका नेमिंग होता है अलकोक्सी अलके अलक पैटर्न से नेमिंग चलता है वैसे यहां पर epoxy भी है वैसे एजो भी है नाइट्रो भी है आपको नाइट्रो सो है लो इन सबको मैं functional नहीं मान रहा हूं फिर से बोल रहा हूं इसाब हमारे functional group नहीं है ठीक है लेकि बहुत सारे books ने लिख्या है तो मैंने भी निचल एड कर दिया और आप चेक कर सकते हो हर जगा से हमने suffix को missing रखा है suffix इसका होता ही नहीं है तो confused नहीं होना है ठीक है अब यह जो table अपन पढ़े हैं इसका use क्या यह समझे इसका use यह है कि जब हमारे पास एक स्यादा function group होंगे इन में से किसी एक को लेना है principal function group बाकी सब को लेना है side chain और जब side chain लेंगे तो उसका secondary prefix यूज करेंगे और main ले example लेके मैं बताता हूं और एक और चीज multiple bonds will be also treated as functional group multiple bond है ना उसको भी अपन फंक्शन गूपर तोर पे ले सकते हैं ऐसा बोलना है हमारे उपी टेंडंसर का इनको बुक में लिखा हुआ है ठीक है उसका region भी लिखे है ना क्योंकि multiple bonds suffix के अंदर आता है अब देखो यहाँ आप एक जामपल है हमारे पास ध्यांदू CH3 CH2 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 COH अब देखो एक COH इधर फंक्शनल ग्रूप है दूसरा OH इधर फंक्शनल ग्रूप है अब यहाँ acid है और alcohol है priority table में उपर को नाता है acid alcohol तो नीचे था acid से अधर प्रायर कोई नहीं है तो इट विल विल प्रिंशिपल फंक्शनल ग्रूप पी एफ जिया दिखाऊं प्रिंशिपल फंक्शनल ग्रूप एस्टीड होगा और यहां OH क्या हो जागा substitution या फिर side chain तो अब नेमिंग करेंगे तो रूल होता है कि अगर आपके फंक्श इसलों ग्रूप में कार्बन है तो नुमकलेचर वहीं से स्टार्ट होगा और उसको फर्स्ट प्रायविटी देंगे ठीक है तो यहां पे वन टू थ्री फॉर फाइब पांच कार्बन हुए जहां पे चार नंबर पे OH लगा होगा है तो क्या बोलेंगे अपन एक दो तीन चार पांच तो साइट चैन पहले आता है आये गा इस अब साइट चैन क्या है चार नंबर पे OH वह मतलब हैट्रोक्सी तो क्या देंगे पोजिशन 4 फिर हाइड्रोक्सी और फिर नाम क्या होगा 5 कारबन है तो पेंट सिंगल बॉंड है तो एन और एसीड है तो वहीक अब रूल देखोगा ना 20 से ज़्यादा रूल है बहुत सारे बुक्स ने बहुत सारे टीचर लोग आधाती है मल्टिपल रूल पढ़ते पढ़ते जाते हैं मैं उस सब रूल को साइट करता हूँ कि वह आपको दो रूल बताता हूँ कि numbering कैसे करना है और दूसरा बहुत सारे functional group हो तो arrange कैसे करना है इन दो रूल के भिहाब पे आप किसी भी type of organic compound जो की 11-12 में है या उससे related है उसका naming कर सकते हो इजली ठीक है तो अभी मैंने आपको एक table बताया table को use कैसे करते हैं example देखे बताया इन सब concept को formula के तोर पे कैसे है रिखेंगे ध्यान दो prefix पहले उच करेंगे जिसमें 2 degree पहले 1 degree बाद में फिर word root आएगा फिर primary suffix फिर secondary suffix आएगा ठीक है तो word root से पहले prefix और prefix से पहले 2 degree 1 degree word root के बाद में suffix पहले 1 degree फिर 2 degree clear अब step of nomenclature कैसे करेंगे न आपको इस बात को दिमाग में डालना है यार क्योंकि यहीं चीज़े जहां पर बच्चे मिशिंग करते हैं और गलत करके आते हैं that is selection of long chain ठीक है selection of long chain with numbering numbering के शार्ट में कैसे करेंगे तो इस बात को ध्यान सुनो in parent carbon chain is chosen as to include multiple bonds and functional group even it is not the longest continuous chain ठीक है हमें parent chain में उनको count करना है उनको count करना है जिसके अंदर क्या हो multiple bond हो जिनके अंदर functional group हो जिनके अंदर side chain हो भले ही वह सबसे longest क्यों न सबसे बड़ा नहीं हो तब भी चलेगा लेकिन हमारे पास जरूरी क्या है कि हमारे पास multiple bond हो functional group हो और side chain हो अगर यह सब हमारे parent chain में आ रहे हैं तो हम सही कर रहे हैं और यह सब नहीं आ रहे हैं मतला हम गलत कर रहे हैं आपके शामने यहां पर दो example में दे रहा हूं ए और ध्यान से देखो यहां पर numbering करने के लिए आप बोलोगे एक इसर एक दो तीन चार पांच छे साथ इधर से क्यों नहीं किया देखो हमने किया है 1234567 अब हमने इसको क्या wrong बताया कि गलत है उसको right wall round सही है अब देखो आ से दो number पर side chain आ रहा है चार number पर आ रहा है पांच नमबर पर multiple bond पड़ रहा है इधर से देखो दो number पर multiple bond है चार पर side chain है और 6 पर side chain है अब लोग सर side chain तो इसमें बाद में आया फिर भी आपने बाद बाले को priority लिया तो आप थोड़ा सा गलत सोच रहे हो हमने priority लेने का तर तो आप functional group है लेकिन इस compound functional group नहीं है उस functional group के बाद हमारे पास priority में क्या होता है multiple bond क्या होगा multiple bond तो अब आप ध्यान से देखो इन दोनों में multiple bond पहले कहां आ रहा है फॉस्ट वाले में देखो ए में आ रहा है एक दो दो तिन कोचे multiple bond है तो हमें सा lower number लिखते हैं तो मेरे को दो नमबर है multiple bond मिला लेकिन मैं अगर इधर से naming करता तो पांच नमबर में मिलता जो कि मैं गलत कर रहा हूं ठीक है मुझे उस side से naming करना है जहां पे multiple bond पहले आए य तो देखो तो एक दो तीन चर पांच छे मतलब यह सही तरीका है एक बार और बोल रहा हूं हमें वैसे तरीके से सेलेक्शन करना है numbering करना है जहां पे functional group पहले आए या फिर multiple bond पहले आए या फिर हमारा side chain आए priority में पहले किसम रखना है functional group फिर multiple bond और फिर आता है side chain अब ना 2,6 di-methyl 2-methyl है तो इसलिए di-methyl hapt 2-3 के इसमें double bond है तो 2-in ठीक है और एक और बता दू मैं यह di-tri-tetra-cyclo in सब के उपर alphabetical order नहीं लगता है di-tri-tetra-cyclo इन सब के उपर alphabetical order नहीं लगता है ठीक है तेयस रही है एक दो एजमपल और भी है नीचे ध्यान से देखो a और b इस बार हमने numbering करने गए एक दो तीन चार पांच छे हमने ऐगर ऐसे करता तो गलत कर दी हम क्योंकि हम क्या बोल रहे है एक और दो नमबर पर क्या मिलता है दो side chain जबकि हमने functional group को पांच नमबर पर पा रहे हैं या गलत तरीका है हमें functional group को पाले लाना है मतलब एक दो तीन चार पांच हमारा side chain लेट से मिले कोई दिक्कत नहीं है functional group पाले आना चाहिए इसलिए एक दो दो नमबर पर OH मिला देखो तो अब क्या बोलेंगे one two three four five five पे दो मिथाईल है ना तो नमिंग मों लिखेंगा five five डाइमिथाईल five five डाइमिथाईल hex end to all hex end to all क्योंकि दो नमबर पर OH है ना छे कारवान इसलिए hex single bond है तो एन और दो पर क्या है always hex end to all हो गया ऐसे ही एक दो एक जामपल और लियाओं मैं यहां पर ए और बी करके देखो यह भी एस है ना चलिए कुछ इस एक जामपल देख रहे हैं तो एक compound यह देखो cyclic compound है एक functional group एक side chain है एक multiple bond है यह functional group भी है multiple bond भी है और side chain भी है तो इसमें हमेशा numbering कहां से करना है functional group वाले side से यह ओवे जिस carbon से लगा यह एक number हुआ अब आप बोलोगे कि सर functional group वाला एक number हमने मान लिया तो किसको दो माने side chain है multiple bond तो मैं फिर repeat करता हूँ कि functional group पुला एक number होगा multiple bond दो number होगा इसलिए numbering में एक दो तीन और चार चार number पे side chain आया यह rule सही है और ऐसे ही रखता है अभी मैंने आपके साथ एक जामपल में multiple bond दिखाया side chain दिखाया ठीक है multiple bond दिखाया functional group दिखाया इस बार functional group है multiple bond है औ ठीक है तो पाले क्या है one two three and four तो क्या बलेंगे four fluoro four fluoro लग गया ring है इसलिए cyclo कितना कारवन है तो चार के लिए but double bond है दो और तीन के बिच में तो but two in but two in one all four fluoro cyclo but two in one all इस तरह से इसका naming हुआ ठीक है कुछ special case है previous year medical है पुछे गये हैं इनको तुरा ध्यान से देख लो जैसे कि यहां पे है हमारा अब देखो मैं क्या बोल रहा था कि जहां से functional group हो वहां से start करते हैं उसी को one देते हैं और इस तरह से अब हमारे पास कुछ example है यहां पे COH यहां भी है यहां भी और यहां भी है आपको जहां से numbering करना है left right उपर नीचे कहीं से नंबरिंग करो आप देखो होगे कि एक functional group छूट जाएगा अगर इसको लिए नंबरिंग करते हो ऐसे करके न इधर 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 फिर कहां भाग गया तो तब कोई ना कोई छूट जाए कहीं से भी चेक करो कुछ ना कुछ मिसीं हो जाएगा तो वैसे के लिए रूल ह अपनी है कि आपको पहले पैरेंट चैन उठा लो तीन है न तो तीन के लिए प्रोप सिंगल बोनड है तो एश्यूचि न लिखें कहां लिखेंगे प्रोपें और बोलेन वह लेंगे वनटू थ्री ट्राई कारबॉक्स लिक एसेड ट्राई कारबॉक्सलिक एसीड अब क्य यूज करते हैं, और यहाँ acid है, that's why carboxylik, जब हमारा functional group का carbon count नहीं हो, तो उसके लिए carb sentence यूज करते हैं, और acid है इसलिए carboxylik acid यूज करेंगे, तो propane 1, 2, 3, tricarboxylik acid, वैसे ही यहाँ लिएट का functional group भी count होता है, ठीक है? देखो, acid और aldehyde साइनाइड ठेक है यह लोग ऐसे हैं कि पाए जाएंगे टर्मिनल पे मतलब एंड में पाए जाएंगे और नम्बरिंग हमेशा इनहीं के सुरूत शुरू होता है तो यहां अल्डिहाइड भी है तो क्या बोलेंगे एक दो तीन तो तीन के लिए प्रोप सिंगल बहुँने थे हैं प्रोपेन 1,2,3 ट्राई कार्ब कार्बॉक्स डिहाइड कार्बॉक्स डिहाइड कहां बाग गया भाई जीव हो गया नीचे बाग गया देखो एक मिनट एक मिनट मिल गया ठीक है अब यही थे है अपन ठीक है तो क्या बोले है अपन प्रोपेन 1,2,3 ट्राई कार्बॉक्स डिहाइड वैसे ही साइनाइड भी है एक, दो, तीन है तो क्या बोलेंगे 1,2,3 प्रोपेन 1,2,3 ट्राई कार्बो नाइट्राइल कार्बो कारबन के लिए नाइट्राइल फंक्शनल गुरूप के लिए यहाँ तरह कर्भो कारबन के लिए oh और oxy acid यम एक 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 कर्वक्सल्येंड के लिए ठीक है इस तरह चलता है यहां पर देखो इथर ऑर इथर हिंपर D अब ध्यान दो थोड़ा सा यहां से केरफुली 0 Italy Snapdragon इसमें से चोटा बड़ा ओर होगा चोटे वाले आर के लिए smaller smaller group के लिए एलकॉक्सी यूज करते हैं और larger group के लिए अलकेन यूज करते हैं कि smaller group के लिए अलकॉक्सी और larger group के लिए अलकेन अब बोलोगे कि सर अगर सेम हो तो क्या क्यों करेंगे तो सेम हो तो कुछ भी उच कर लो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि रूल नहीं है इसके लिए कोई भी NCRT ने यहाँ पे दो गलतियां की है वह दो गलती की है ठीक है पहली बात कि क्लेर नहीं कर पाला है कि यहां सिस्टम जो है वह आपको मिक्स्ट इथर के लिए है और दूसरी गलती यह की है कि आपके सामने दिख रहा है नहीं काहाँ क्या चक्तिया लिखा है उसने कि वह तर नहीं होता है क्यों दाइंथयल इथर जो हैρα कॉमन नेम और यूपेक नेम दुन होता है यो च्छ true क्या कॉमन नेम है ये यह उप्य पार्ट आरो वार स्मॉलर गूर्प के लिए अलकॉक्सी लाजर गूर्प के लिए अलकेन यूज होता है ठीक है तो देखो यहाँ पे CH3 OCH3 यहाँ पे CH3 और एभी CH3 दोनों सेम है तब इसका कॉमन नेम डाइम था लितर है और इस कंपाउंड के लिए इसका यूपेक नेम भी डाइम थाइड इथर है अब यहाँ देखो CH3 OCH2H5 अब इस CH3 और OCH2H5 में लों देखोगे तो यहाँ पे इसका इथाईल इथर हAllah्यूपएन है इसका औक्षीजन होगा तो मिठायट के शब्शुक हुए ज़्चा और इसका लारजर फाइफ है तुसके लिए क्या बलेंगे ज़िए हुए हो यहाँ पे हता है अलकॉक्षी यथ है मिठाय ने इतर नहीं हो CH3 O CH3 इसको बोलेंगे अपन इसको बोलेंगे अपन 2-Methoxy 2-Methoxy-Propane एक, दो, तीन है तो दो नमबर पर क्या लगा है O CH3 that's why 2-Methoxy-Propane होगा हो गया ना ऐसे कुछ इसके compounds थे अलकोल जानते हैं अपन primary, alcohol, secondary, alcohol, tertiary, alcohol अलकोल जिससे लगा है एक डिगरी कारबन है तो primary दो से लगा है, 2 डिगरी है तो secondary, जिस कारबन 3 डिगरी है तो 3 डिगर अलकोल, ते सब alcohol से related है, amine इसके ध्यान रहे हैं दो होता है, यूपेक नेम के लिए उच करते हैं alkylamine, sorry, common name में alkylamine, और यूपेक नेमें alkylamine amine थी type होता है, primary amine, secondary amine और tertiary amine, common name क्या होता है इसका alkylamine, और यूपेक नेमें alkylamine alkylamine, ठीक है, यह सब चीजे हैं आप देख सकते हो, यहाँ पर कुछ example हमने लिया है ठीक है, उसके अलामा यहाँ से यह सब कुछ questions थे एक यहाँ बता दूँ आपको अगर हमारे पास ring है normal और side chain है तो ring में, अगर ring में carbon कम है, ठीक है तो side chain, आप parent chain होगा अगर ring में carbon ज़्यादा है तो side chain आपका straight chain है न, straight chain यहाँ आपको side chain बन जाएगा, जिसमें ज़्यादा अगर दोनों में बराबर हो, यहाँ देखो एक, दो, तीन, और तीन का यह भी है तो बराबर हो, तो ring वाले को parent chain मानते हैं, और बगल वाले को side chain मानते हैं, लेकिन कोई multiple bond या functional group आ गया तो जिसमें available है उसी को पन parent chain मानेंगे इसका नाम क्या था, एक नमर पेद था है आपना, आपको ethyl, तो ethyl, cyclopropane यहाँ देखो, cyclopropane तो है ही, तो बोलेंगे propyle cyclopropane, यहाँ एक, दो, तीन, चार है, और तीन ring में है, तो बोलेंगे one cyclopropyle one cyclopropyle butane इस तरह से इसका naming होता है ठीक है, यहाँ कुछ ring के लिए attachment था ठीक है, चलिए यहाँ कुछ questions आपको सामने दिख रहा है, इसको भी आप note कर सकते हो, effect normal culture में मतलब, आज के लिए सूच रहे हैं, इतना ही, यह cyclic ether है, इसकी naming आप देख सकते हो इसके लिए पाइल, आपको open, one to epoxy के term में naming करते हैं यह need के लिए उतना importance नहीं है, नहीं जी इमेंस के लिए important है, आज इस्टर को naming करने का तरीका अलग होता है, alkyl, alkyanoate के तोर भी आपको naming करते हैं, ठीक है alkyl, alkyanoate आपको सामने के जामपल दिख रहा है, methyl, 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 ethanoate, ethyl propanoate इस अब आप देख सकते हूँ